हेलो दोस्तों, आप सभी को नमस्कार और आज के वीडियो में आपका स्वागत है। और आज मैं आपको बताने वाला हूं एक बैंकिंग सेक्टर का स्टॉक जो हमें यहां से 50% रिटर्न्स दे सकता है। तो डिटेल्स के लिए इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा और मेरा चैनल इस आई बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आपको मेरे चैनल से रिलेटेड सारे अपडेट्स टाइम टू टाइम मिलते रहे। और अगर आपको शेयर मार्केट में ट्रेडिंग करना है तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है ANGEL BROKING का Demat Account. यहाँ पे आपको पहला साल जो अकाउंट मेंटेनेंस चार्जेस है वो फ्री रहेगा, मिनिमम ब्रोकिंग चार्जेस है वो ट्वेंटी रुपीज पर डील होंगे और भी कई सारे फायदे हैं। तो फटाफट डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आज ही ANGEL BROKING में अपना फ्री Demat Account खोल लीजिए। तो देखिए, आज का वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक अपडेट देना चाहता हूं जो कि निकल करके आ रही है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से। देखिए, यहाँ पे मैंने जो आपको ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर को एक स्टॉक दिया था जो कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया था और इसका रेट जो था वो वन सेवेंटी सिक्स रुपीज के आसपास का था। और मैंने आपको तभी बोला था कि ये स्टॉक जिस दिन टू हंड्रेड रुपीज क्रॉस करेगा आपको थ्री फोर्टी रुपीज तक जाते हुए दिखेगा ये स्टॉक। तो यहाँ पे देखिए एग्जैक्टली वही मूवमेंट आई है। देखिए यहाँ पे टू हंड्रेड रुपीज के इस जो रेजिस्टेंस को जैसे ही गैप अप से इसने क्रॉस किया था तो देखिए तब से लेकर अब तक देखिए एक अपसाइड मूवमेंट ही रहा है। हाँ, हालांकि एक दो दिन यहाँ पे डाउनसाइड मूवमेंट भी आई है, क्योंकि यहाँ पे देखिए जिसने 180, 170 रुपीस पे खरीदा था तो उसने एक प्रॉफिट बुकिंग कर ली थी। यहाँ पे 275 लेवल्स पे भी यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आई थी। देखिए वापस ये स्टॉक ऊपर गया था करीब करीब 300, तो वापस 300 से लेके ये 280 तक गया था, 270 तक भी आया था ये स्टॉक। और उधर से देखिए यहाँ पे जब बजट का दिन आया था फर्स्ट फरवरी का, उस दिन ये स्टॉक 280 से लेकर देखिए यहाँ पे सीधा अब चार दिनों में जो कि है 408 रुपीज का हाई लगाकर अब क्लोज हुआ है 393 पे। तो यहाँ पे मेरा वीडियो देख के अगर किसी ने बाइंग किया होगा तो यहाँ पे मैं आपको बोलूंगा कि हल्का सा आप मुनाफा स्वीकार लीजिए। यहाँ पे देखिए जिसने अगर हंड्रेड रुपीज भी लगाया होगा तो यहाँ पे उस हंड्रेड रुपीज का ऑलमोस्ट देखिए टू फिफ्टी रुपीज हो चुका था। तो यहाँ पे आपको अपना कैपिटल जो है वो आप निकाल सकते हो, रेस्ट आपका जो पैसा है वो आप पोर्टफोलियो या फिर एज अ फ्यूचर इन्वेस्टमेंट आप रख सकते हो। तो यहाँ पे हल्का सा प्रॉफिट आप बांध लीजिए। अगर आपको नीचे की तरफ देखिए यहाँ पे ये जो बड़ा सा गैप मिला है तो यहाँ पे अगर ये स्टॉक वापस 350 के लेवल्स पे आता है तो आप वापस उसमें निवेश कर सकते हो, ठीक है। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी होगी तो यहाँ पे ऊपर आई बटन पे क्लिक करके भी आप ये वीडियो देख सकते हो, ठीक है। तो देखिए आज का वीडियो शुरू करते हैं और आज का वीडियो होने वाला है bank of Baroda के ऊपर। जैसे कि मैंने आपको बताया अभी SBI जो कि आपने मूवमेंट देखी है बहुत ही बढ़िया मूवमेंट आई है और जो फर्स्ट फरवरी के दिन हुआ था, जो बजट में एक बैड लोन्स की एक नई बैंक बनने वाली है, उस न्यूज़ के चलते सारे बैंक जो है वो बहुत ही अच्छी तरीके से परफॉर्म करते दिखाई दिए हैं। देखिए Bank Of Baroda में भी देखिए यहाँ पे जो 66 का लो लगाकर इस बैंक ने 89 का हाई लगा के यहाँ पे अभी 82 का क्लोज आया है। तो यहाँ पे अभी फिलहाल मैं आपको बताऊंगा कौन से लेवल पे आपको बाय करना है, कौन से लेवल पे आपको इसमें टारगेट्स दिखाई देंगे। तो उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ इस कंपनी के जो रिजल्ट्स आए थे फिलहाल, तो उसमें से जो हाईलाइट पॉइंट्स है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। पहले हम लोग वो देख लेते हैं, फिर मैं आपको इसके टेक्निकल पॉइंट्स भी बताऊंगा। तो देखते हैं इसके जो रिजल्ट्स कैसे आए थे।
तो देखिए मैं आपको कुछ पॉइंटर देना चाहता हूँ जो रिजल्ट से रिलेटेड है Bank Of Baroda के। तो देखिए Bank of Baroda has reported net profit of rupees 1061 crore for October December quarter of an ongoing financial year as against a net loss of rupees 1407 crore in a year ago quarter. यानी कि इनका जो थर्ड क्वार्टर यानी कि जो अक्टूबर से लेके दिसंबर का जो क्वार्टर होता है उसमें जो नेट प्रॉफिट आया है वो 1061 करोड़ है। उसके अगेंस्ट अगर आप ईयर ऑन ईयर देखोगे तो उनका नेट लॉस में था 1400 एंड देखिए यहाँ पे 7 करोड़ का इनको नेट लॉस हो रहा था। तो उसके अगेंस्ट बहुत ही अच्छा रिजल्ट आया है इस साल का third quarter. Sequentially net profit declined 37% from rupees 1679 crore in the preceding July September quarter. यानी कि ये जो अभी फिनेंशियल ईयर चल रहा है, अगर आप उसका जुलाई से सितंबर का क्वार्टर देखोगे यानी कि क्यू टू का रिजल्ट देखोगे तो वहाँ पे इनको जो नेट प्रॉफिट हो रहा था वो हो रहा था 1679 करोड़ का। तो उसके अगेंस्ट अगर आप अभी थर्ड क्वार्टर का रिजल्ट कंपेयर करोगे तो यहाँ पे देखिए 1061 आया है, जो कि कम है, वही यहाँ पे दिया गया है जो थर्टीन थर्टी सेवन परसेंट से डिक्लाइन हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पे सेकंड पॉइंट जो है bank of Baroda's domestic CASA ratio जो होता है, इनका जो करंट एंड सेविंग अकाउंट्स का जो रेशियो होता है वो एक्सपांड हुआ है, यानी कि बढ़कर क्या है two point forty base two forty basis points to forty one point twenty percent during the quarter. यानी कि इनका जो टू टू फोर्टी बेसिस से बढ़कर आया है इस क्वार्टर में। ठीक है, तो अब मैं आपको बताना चाहता हूँ इसका जो एनपीए है वो क्या है, देख लेते हैं। तो देखिए जो दिसंबर 20 का जो ग्रॉस एनपीए था वो 8.48 था, सितंबर 20 का जो था वो 9.414 था और दिसंबर 19 का 10.43। यानी कि अगर आप देखोगे तो ईयर ऑन ईयर जो इसका नेट एनपीए है वो कम होते गया है। जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स होते हैं वो इनके जो धीरे धीरे देखिए कम करते जा रहे हैं। ठीक है, जो कि बहुत बड़ी बात है। नेट एनपीए परसेंटेज में अगर आप काउंट करोगे तो देखिए दिसंबर 19 को 0.05 था, फिर सितंबर को इन्होंने ट्वेंटी में यहाँ पे 2.51 था। और अब देखिए क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी ये धीरे धीरे अपना जो नेट एनपीए है, ग्रॉस एनपीए वो कम ही हो रहा है अगर आप देखोगे तो, और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी देखोगे तो यहाँ पे कम ही हो रहा है। तो बहुत अच्छा साइन है ये बैंक के लिए। यहाँ पे पर एक नोट है, देखिए यहाँ पे if not the Supreme Court order, यहाँ पे जो सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दी थी और इन्होंने अपने जो बैंक्स है इंडिया के, उन्होंने उनको बोला था कि अगस्त थर्टी फर्स्ट तक जितने भी एन पी एज है वो डिक्लेयर नहीं करने हैं आपको। तो इसी के चलते ये अब आपको ये जो परसेंटेज है वो थोड़ा कम दिखाई दे रहा है। अगर वो इंक्लूड हो जाते थे तो बैंक ने यहाँ पे जो पॉइंट बताए हैं, देखिए अगर वो ऐड करते हैं तो banks gross and net NPA ratio would have been, देखिए यहाँ पे जो ग्रॉस था वो 9.63 हो जाता 8.48 के बजाय, और ये जो नेट एनपीए है वो 2.39 के बजाय 3.36 हो जाता, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान देनी पड़ेगी। अगर सुप्रीम कोर्ट ने वापस बोल दिया कि ये जो एनपीएज है वो इंक्लूड करके आप बता दीजिए, तो यहाँ पे आपको एक हल्का सा एक नेगेटिव सेंटिमेंट आ सकता है बैंक्स में। बट यहाँ पे उसको ओवरकम करने के लिए जो बजट में जो घोषणाएँ हुई है, जो बैड बैंक को लेकर है, उसी के चलते एक बहुत बड़ी पॉजिटिव एक अपसाइड मूव देखी गई है पीएसयू सेक्टर में ऑल ओवर। जैसे कि देखा है आपने SBI बहुत ही बढ़िया पर प्रदर्शन दिखाया है, जो 300 के लेवल से ऑलमोस्ट देखिए यहाँ पे 100 पॉइंट्स का मूवमेंट विद इन 4-5 डेज यहाँ पे आ गया था। तो वही आपको एक मोमेंटम कैरी करना है, क्योंकि पीएसयू बैंक्स यहाँ पे बहुत कुछ सालों में नीचे की तरफ आए थे। तो देखते हैं, पहले हम लोग टेक्निकल देख लेते हैं कि क्या पॉइंटर्स है, कहाँ पे हम लोग को बाय करना है, कहाँ पे सेल करना है, देख लेते हैं।
तो देखिए दोस्तों, मैं आपको ले आया हूँ अब टेक्निकल चार्ट पे यहाँ पे Bank Of Baroda के, और जैसे कि आप देख रहे हो ये डेली चार्ट मैंने निकाल के रखा है, जो कि एक इन्वेस्टर्स जो है वो मोस्टली जो लंबी अवधि के लिए देखना चाहते हैं, मैं हमेशा आपको सजेस्ट करूंगा कि वीकली चार्ट्स पे देखा करिए। इसमें एक आपको एक प्रॉपर लॉन्ग टर्म व्यू दिखाई देता है कि कहाँ तक ये स्टॉक जा सकता है। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको जूम आउट कर देता हूँ, आपको एक छोटा सा एक आइडिया दे देता हूँ। देखिए यहाँ पे जो हाइज लगे थे इसके पहले, जो इलेवेंथ जनवरी इसके बाद हाइज लगे थे, यहाँ पे जो मेन लेवल निकल करके आ रही थी वो थी सेवेंटी फाइव रुपीज़ की। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे तीनों कैंडल जो है, जो इलेवेंथ जनवरी का वीक था, फिर एटीन जनवरी का वीक था और ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी पे, यहाँ पे ये तीनों जो लाइंस है, तीनों हफ्ते की जो कैंडल बनी थी, इसमें यहाँ पे सेवेंटी फाइव रुपीज़ के ऊपर कभी भी क्लोज दिया नहीं था। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे सेवेंटी फाइव रुपीज़ के ऊपर ये बैंक ने क्लोज नहीं दिया था। तो ये एक मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट था। तो देखिए ये सेवेंटी फाइव रुपीज़ के ऊपर कभी क्लोज नहीं दिया था, बट इस वीक में जो बजट के चलते जो बैड लोन्स को लेकर जो एक न्यूज़ आई थी बैड बैंक को लेकर, तो यहाँ पे सारी बैंक्स बहुत अच्छा परफॉर्म करते हुए दिखाई दिए हैं। तो इस बैंक ने भी देखिए यहाँ पे 67 का लो है, और ऊपर की तरफ 89 का हाई है। बट यहाँ पे जो लास्ट डे यानी कि फ्राइडे के दिन जो एक सेल ऑफ आया था इस बैंक में भी, और बैंक ने भी ज़्यादा एक अपसाइड मूवमेंट नहीं दिखाई थी, तो उसी के चलते यहाँ पे 82.50 का क्लोज आया है। तो ये अभी ब्रेकआउट तो दे दिया है ज़रूर, बट यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया था रीटेस्ट के लिए ये स्टॉक ज़रूर आएगा, तो उसके लिए वेट कीजिएगा। जो इन्वेस्टर है वो वेट कीजिए, आपको और सस्ते दाम पे ये स्टॉक अगर मिलता है तो बहुत ही बढ़िया होगा, ठीक है। और कोई यहाँ पे एक एग्रेसिव बाय करना चाहता है तो उसे मैं यही कहूँगा कि धीरे धीरे के करके थोड़ा थोड़ा करके ही बाय कीजिएगा और विद स्टॉप लॉस यहाँ पे ट्रेड कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे एक हम लोग हाई लेवल्स पे हैं। कभी भी कोई भी अगर बैड न्यूज़ आती है तो मार्केट तुरंत रिएक्ट करेगा उसको और बहुत ही नीचे के लेवल भी हमें आते हुए दिख सकते हैं। तो स्टॉप लॉस रख के आप काम कीजिएगा। तो यहाँ पे फॉर इन्वेस्टमेंट पर्पस जो लोग यहाँ पे ज़रूर इन्वेस्ट करना चाहते हैं उनके लिए ये जो लेवल्स हैं 75 और 76 की, ये बहुत अच्छी लेवल है। अगर आपको नीचे भी मिलता है तो यहाँ पे 68 और 75 ये एक एक्यूमुलेशन जोन है, ठीक है। तो ये जो जोन है यहाँ पे देखिए, एक यहाँ पे भी बेस बना है, तो ये भी जोन है। अगर इस, इस जोन के अंदर आपको ये स्टॉक मिलता है तो आप यहाँ पे बाइंग कर सकते हो। फॉर द लॉन्गर टर्म आपको इस स्टॉक में जो प्राइजेस मिलेंगे आते हुए वो होंगे, देखिए यहाँ पे ये जो मेन एक पॉइंट है यहाँ पे देखिए, अगर आप सपोर्ट और रेजिस्टेंस की बात करते हो तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये जो पॉइंट है हंड्रेड एंड फाइव रुपीज का, ये स्टॉक का पहला टारगेट होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको एक लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये मेरा फर्स्ट टारगेट होगा जो कि होगा हंड्रेड एंड फाइव रुपीज का, ठीक है। तो ये फर्स्ट टारगेट होगा मेरा। सेकंड टारगेट मेरा होगा इस स्टॉक में अराउंड अबाउट, देखिए यहाँ पे ये जो लेवल्स है हंड्रेड एंड एटीन रुपीज का, और मेरा थर्ड टारगेट जो होगा यहाँ पे वो होगा अराउंड अबाउट 130 रुपीज, 135 रुपीज का। तो इन तीन टारगेट्स के लिए आपको बाइंग करनी है फॉर द लॉन्गर टर्म। यहाँ पे देखिए hundred and five rupees, hundred and eighteen rupees और समवेयर अराउंड 130, 35 रुपीज, ये तीन टारगेट के लिए आपको बाइंग करनी है। और बाइंग जोन जो है वो 67 से लेके 75 के बीच में होगी। अभी आपको 82 रुपीज के आसपास बाइंग नहीं करनी है। अगर ये स्टॉक नीचे आता है तो आप बाइंग कीजिएगा, धीरे धीरे एक्यूमुलेट कीजिएगा और फिर ऊपर की तरफ आप इसको 105, 118, 133 रुपीज के आसपास ये स्टॉक आपको जाते हुए दिखेगा। तो यहाँ पे जो एग्रेसिव ट्रेडर है वो धीरे धीरे करके बाइंग कर सकते हैं। अगर आपको निवेशक हो तो यहाँ पे एक ये स्ट्रेटजी भी यहाँ पे आप रख सकते हो कि थोड़ा करके आप 10% अभी ले सकते हो, अगर नीचे आता है तो और 20% ले लीजिए, 67 आता है तो 40% ले लीजिए। तो ऐसे करके आप एक्यूमुलेट कर सकते हो फॉर द लॉन्गर टर्म. इस स्टॉक में आपको ये तीन प्राइसेस जरूर ही आते हुए दिखेंगे इन फ्यूचर। और इसमें आपको स्टॉप लॉस जो है वो लगाना होगा यहाँ पे 55 रुपीज का, ठीक है। 55 रुपीज के स्टॉप लॉस से आपको इसमें बने रहना पड़ेगा और ऊपर की तरफ आपको ये टारगेट जो है वो 105, 118 और 133 रुपीज तक के टारगेट्स ये स्टॉक आपको दिखाते हुए दिखेगा।
तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई है दोस्तों, और अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ। और आप मुझे Telegram Channel पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। Ideology trader मेरा जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो वहाँ पे जाके आप मेरे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए स्टे सेफ और have a good day. Thank you.